हलो फ्रेंट्स, आम स्वाती सिंग हमारी पेड़गोजी से रिलेटिट क्लास जल रहे हैं फोरक केविएस प्रिपेशन तो काफी जादा टॉपिक हमने कंप्लीट करी लिया है अपने दो दिन टॉपिक्स तो हो गए हैं सब टॉपिक्स भी कंप्लीट कर लिया है प्रॉपर वे में तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है स्पेशल चाइल्ड यानि कि विशिष्ट बालक अब एक चीज सोचने वाली है कि स्पेशल चाइल्ड होते ही कौन से है क्या मैं स्पेशल चाइल्ड हूँ या आप स्पेशल चाइल्ड है या हमारे आसपास और कौन से बच्चे जो स्पेशल चाइल्ड है ठीक है तो स्पेशल चाइल्ड केवल वो बच्चे नहीं होते हैं जो पिछडे वे होते हैं मतलब बाकवर्ड होते हैं special child वो बच्चे भी होते हैं जो gifted होते हैं मतलब special होते हैं special मतलब for example माल लीजे आपके friends में या आपकी classroom में कुछ बच्चे आपके सामने ऐसे होंगे जो बहुत जादा creative होंगे बहुत जादा superior होंगे superior यह नहीं कि वो economically बहुत superior है यह चीज़ अपने as a mental level में बहुत superior होते हैं मतलब बहुत जल्दी किसी चीज़ को achieve कर लेते हैं बहुत time नहीं लेते हैं किसी चीज़ को सीखने में extra word होते हैं, intro word नहीं होते हैं, extra word होते हैं, अपने आपको किसी भी position पे रख सकते हैं, किसी भी time कुछ में explain कर सकते हैं, किसी time में hesitation नहीं होती, all over activities में participate करते हैं, creative होते हैं, अपने से ही कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ बनाते रहते हैं, discovered होते हैं, कि कुछ ना कुछ discover करते रहते हैं as a problem solver होते हैं तो जो agent को हम बोलते हैं na extra achievement बच्चे या extra achievers बच्चे जो होते हैं वो होते हैं आपके special child यानि कि vicious बालग ठीक है एक तो वो हो गए और second होता है आपका जो mentally retired होते हैं जो मांसिकता कमजोरी पाई जाती है जिनमें जो एक limit से जादा जैसे न हमें एक limit दी गई है कि यह mileage आपकी borderline है borderline in the sense कि यह normal नॉर्मल child की है ठीक है कि यहाँ पर हमारे सारे यह आपको एक borderline दी गई है कि यह normal child की है ठीक है इसमें आपके सारे normal students रखे जाते हैं जिनका IQ level और mental level बिलकुल normal है जो normal speed से सीखते हैं किसी चीज में ज्यादा time नहीं लेदे हैं और किसी च्ईशको बह। जल्दी भी नहीं सीखती है एक normal speed में सीखते हैं जितनी होनी चाहिए लेकिन इससे एक लाइन उपर के जो बच्चे होते हैं, जो बहुत जल्दी अच्छा सीखते हैं, बहुत जल्दी किसी चीज को अचीज करते हैं, बहुत जाधा क्रीटिव होते हैं और उनका माइन काफी शाप होता है और एक की बार में उनको चीज़े समझ वा जाती है जिनका हाई IQ लेवल होता है ठीक है वो एक लाइन उपर हो गए उनको क्या बोलते हैं जिसे सुपीरियर बच्ची हो गए या फिर एक्स्ट्रोवर्ड हो गए और स्पेशल चाइल्ड हो कि बहुत जादा सुपीरियर हो गए ओके और सेकेंड आता है नॉर्मल से नीचे वाले बच्चे जो मेंटरी रेटायर्ड होते हैं जिनकी मानसिक्ता मन्दबुद्धी कम होती है जो किसी भी चीज़ को एक नॉर्मल स्पीड से भी कम धीरे सीखते हैं ज्यादा क्रेटिव नहीं होते हैं क्लास रूम में जितनी चीज़े उनको सिखाई जाती है वो सि इतनी सुनते उतनी समझ्जते हैं असे स्टेड़ा दिमाग नहीं लगाते है यह फिर उनको एकी चीज़ ददस बार बोलके बढानी पड़ती है जो बैक्वर्ड होते हैं और तब भी वहone ही कुछ अलग और extra होता है normal बच्चों से special child में वो बच्चे भी आते हैं जो mentally retired होते हैं जो normal बच्चों से इस way में different होते हैं कि उनमें कमजोरियां होती है मतलब उसके अंदर इतनी normal stage भी mental level भी नहीं होता है कि वो normally सीख सके वो इस way में होते हैं कि normal से भी कम उस चीजों में सीख पाते हैं ठीक है तो यह जो दो हमारी stages है special child means gifted और जो mentally retired है यह दोनों ही हमारे special child के अंदर आते हैं ठीक है और दूसरी बात कि आप special child के लिए आपको पता है कि आप हमको अगर classroom teaching कर रहे हैं या अपनी education लेकर आ रहे हैं तो वो हर रूप में क्या अलग-अलग लेकर आनी पड़ेगी उनके लिए extra कुछ करना पड़ेगा तभी दो वो सीखेंगे तो आप खुद एक बार सोचके देखिए कि आप special child के लिए क्या कर सकते हैं अलग से आप special child जो gifted बच्चे हैं जुनको कुछ जादा ही भगवान ने मतलब इतना sharp minded करके भेज़ा है पहले से उनको और motivate करने के लिए आप क्या कर सकते हैं और जो mental retired बच्चे हैं जो मतलब मन्द बुद्धिय हैं या कम सीख पाते हैं उनको motivate करने के लिए आप और education में क्या changes कर सकते हैं ठीक है तो उसी के बारे में अभी बात करेंगे वही आज हमारा topic है ओके तो अब क्या करते हैं पहले हम बात कर लेते हैं कि कितने टाइपस के जो हमारे बच्चे होते हैं जो special child होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं अगर हमें types पता चलेंगे तभी हम बात कर पाएंगे ना कि जो हमारे special child हैं इन दोनो types में वो कितने प्रकार के होंगे तो हम उस पर discuss करेंगे कि कितने types के हमारे special child students होते हैं वो कितने types के होते हैं और उससे related आपको क्या changes करने हैं उनमें क्या क्या मतलब उनके principles होते हैं आप उनको कैसे पैचान सकते हैं उनकी कमियों को कैसे दूर कर सकते हैं as a teacher आप उनको कैसे एक normal level पे लेके आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो हमारे gifted child होते हैं मतलब normal से उपर वाले उनको तो आप normal पे नहीं लेके आएंगे हम नीचे वालों को उपर लेकर जाएंगे normal पे लेकिन उपर वालों को पीछे लेकर नहीं आएंगे उनको क्या और आगे बढ़ने के लिए आप motivate करोगे आप उनको ऐसी opportunities दोगे कि उनको और extra motivation मिले अपनी creativity एक सही field में करने के लिए मिले यह नहीं कि वो अपनी creativity है उसको waste कर दे उनको एक proper guidance प्रोवाइड कराओगे opportunities प्रोवाइड कराओगे एक ऐसा curriculum है और एक ऐसी guidance दोगे आप उनने ताकि वो अपने career के साथ साथ अपनी society के लिए भी क्या है बहुत अच्छे आगे निकल के आ सके ठीक है तो type of special child जो आपके विजिश्ट बालक के प्रकार है उसके अंदर हमारा first type है gifted child यानि कि प्रतिबाशाली बालक प्रतिबाशाली बालक कौन से होते हैं जो आपके किसी भी जो एक आपका IQ level आपको याद है मैंने intelligence का जो आपको chapter बढ़ाया था उसके अंदर मैंने आपको जो एक normal उसका IQ level होता है वो 90 से 120 वाला बताया था ठीक है तो 120 से जादा वाले मैंने क्या बताया था? superior बच्चे होते हैं, extrovert होते हैं, creative होते हैं इस तरह से तो जो हमारे gifted child है इनका IQ level कितना होता है? 120 या इससे ever ठीक है? जो हमारे gifted child बच्चे होते हैं, प्रतिबाशाली बालक होते हैं, उनका IQ level जो होता है तस से मस नहीं होते हैं, ठीक है? अब देखते हैं कि characteristics of special child, sorry, gifted child क्या होती है? क्योंकि जो हमारे gifted child बच्चे हैं, उनकी कुछ ना कुछ तो characteristics होंगी न, जो उनको बाकी बच्चों से अलग करती है, normal बच्चों से, mentally retired बच्चों से हर चीज के बीछे उनका कुछ ना कुछ example या कुछ ना कुछ logic होता है, कि माम यह चीज है, तो है ही उसके अलावा नहीं होगा कुछ भी, ठीक है उसके बाद परशन पूछने की प्रवर्तिय समस्या समाधान में अधिक योगे था, मतलब creative child students क्या होते हैं, एक होते हैं न, normal students, कि आप classroom teaching कर वा रहे हो, तो आपने उनसे कुछ question पूछ लिया, तो वो आपको answer कर देंगे, और जो mentally retired बच्चे होते हैं, वो खुछ से कुछ नहीं पूछते हैं, या आपने कुछ पूछा तो भी answer नहीं करेंगे, लेकिन giftive child जो इतने जादा creative होते हैं, उनके अंदर एक, मतलब कुछ ना कुछ जानने की इच्छा रहती है, तो वो क्या करते हैं, क्लास में भी आपसे कुछ नहीं कुछ पूछते ही रहता है, मैम ये कैसे हुआ, मैम वो कैसे हुआ, आप देखना एक topic के अंदर ही आपसे 10 questions पूछ लेंगे, उनकी जो queries होती है, उनने रहता है, कि मुझे अभी के अभी इसका answer चाहिए, और उनके दिमाग शान्त भी नहीं दो फटाफर शॉट आउट कर देंगे, उनको पता कि मैंने ये चीज़ पढ़ी है, ये कहां पे apply हो सकती है, ठीक है, तो ऐसा problem solver भी आपके gifted child होते है, उसके बाद आता है, कि विभेधी करण में स्रेश्टा, यानि कि किसी भी चीज़ में classification करने की, या उसमें differentiate करने की, ब ability बच्चे के अंदर होती है, उसके बाद आती है creativity, जो मैं आपसे बहुत बार अभी discuss कर चुकी हूँ, जो हमारे gifted child होते है, सबसे ज़्यादा creative होते है, उनके अंदर एक जो शान्त रहने की, या अराम से बैठने वाली patience होते है, वो चीज़ नहीं होती है, वो कुछ ना कु करने के लिए सोचते रहते हैं, उतनी उनमें क्या होती है, freedom होती है, second topic है, point है हमारा, कि उनके अंदर freedom बहुत पाई जाती है, स्वतंत्र होते हैं अपने विचारों में, अपनी thoughts में, उनको कोई bound नहीं कर सकता, कि आप यह चीज़ बोल रहे हो, तो चुप, यह चीज़ नह नहीं बोलनी चाहिए, बच्चे के दिमाग में अगर question आ रहे हैं किसी चीज़ को लेके, तो बच्चा पूछेगा भी, सोचेगा भी और आपके साथ discuss भी करेगा, ठीक है, उसके बाद आता है, लंबी अवजी तक अकेला रहकर अध्यान करने की वेरता, जिससे आपने और ये सारी चीज़े थे, ये Newton के loss थे, तो उन लोगों में ये quality पाई जाती है, कि वो अकेले रहकर भी बहुत टाइम तक, सालों तक, मतब डिस्क किसी पॉइंट को एक के पीछे लगे रहता है, एक normal child को अगर आप देखें, तो उनके अंदर इतने patience नहीं होते हैं, कि वो एक topic को लेकर इतने time तक उसमें work out कर सके, अकेले रहकर, वो क्या है, एक time के बाद उसमें बोरियत आजएगी, या अपने आप में disappointment आजएगी, कि नहीं यार मेरे से नहीं होरी, तो छोड़, अब मुझे नहीं करना, ठीक है, छोड़ दे, नहीं हो रहा, वो एक दो बाद ट gifted child होते हैं, जिनके अंदर patience होते हैं, वो सालों तक एक ही topic पर research कर सकते हैं, जब तक उनको वो result नहीं मिलता, जिसकी वो उमीद लगा के बैठे हैं, तो यह जो अविशकार होए थे, यह ऐसी थोड़ी हो गए थे, हम बोलते हैं, laws, newtons के laws यो हैं, और radium का अविशकार गया बल्व का अविशकार गया, पता नहीं कितनी बार वो failures रहे होंगे, तब जाके उन्होंने एक अविशकार किया, वर्ना अगर वो भी हमत आर जाते, या अपने आपको disappoint करते, motivation नहीं होता, या creative नहीं होते इतने, तो वो क्या था, एक बार try करते हैं, दो बार, तीन बार, च चीज को लेकर, आप किसी question को अगर solve भी कर रहे हो, मैस में, तो अब एक बार try करोगे, हल हुआ ठीक है, दूसरी बार, तीसरी बार, चौती बार आप खुदी नहीं करोगे, आप उसको skip करके next पर jump कर जाओगे, लेकिन gifted child के जो बच्चे होते हैं, वो कभी भी skip नहीं करते ह वो एक के पीछे लगे रहता है, कि इसको जब तक short out ना कर लूँ, मैं आगे नहीं बढ़ूँगा, ठीक है, उसके बाद आते है, education of gifted child, it's very important, आपको पता होना चाहिए as a teacher और आपकी responsibility बनती है, कि जो gifted child आपके बच्चे है, आप उनको किस way में motivate करो, कि वो और उपर जाए किस way में उनकी education provide करो, किस way में उनको guidance provide करो, कि बच्चे और अच्छे निकल के आए या अपनी creativity को कहीं पे अच्छी field में use करें, उसको waste ना कर दे, ठीक है, तो इसमें first है, पाठे करम में सम्रिद्धी, यानि कि जो आपका curriculum होना चाहिए, वो इन बच्चों को समान्या, पाठे करम देना चाहिए, मतलब जो आपका curriculum बनाया गया है, वो normal child को रखके बनाया गया है, कि normal stage में बच्चा इतना सीख सकता है, तो इसलिए उसके साथ साथ जो creative बच्चे होता है, या gifted child होता है, उसके लिए आपको curriculum में change करना है, आपको normal बच्चों के साथ साथ इन tough level रखना पड़ता है, कुछ extra achievements रखनी पड़ती है, extra opportunities रखनी पड़ती है, थोड़ा जटीलता है, यानि कि थोड़ा toughness रखनी पड़ती है, जिससे बच्चे उसको solve करने के लिए अपना दिमाग चलाए, मतलब ये ना हो, क्योंकि अगर gifted है और normal चीज़े आप रख रहे हो तो वो तो एक चुटकी में उसको solve कर लेगा, उसके तो वो level का ही नहीं है, तो वो उसको क्या है, मजा नहीं आएगा सीखने में, वो कहेगा, ये भी कोई चीज है, ठीक है, एक मिन में solve हो गए या आके बढ़ गया, बागी class कर रही है, वो अराम से बेटर रहेगा, तो उस उसको वहाँ पर भी वोरियत लगेगी, कि मेरे level का नहीं है, तो आप उसके level के according कुछ tough चीज़े include कर सकते हो, जिसमें उसका दिमाग चले, जिसमें बच्चा सोचे कि हाँ ही कैसे short out होगी, तो इसलिए gifted child के लिए आप क्या कर सकते हो, उसको सोचने, समझने और उसकी thoughts को increase क करने के लिए थोड़ा level tough कर सकते हो, ठीक है, उसके बाद आता है arrangement of special classes, अब gifted child बच्चों को special classes की क्या ज़रत होता है, वो तो पहले से इतने extrovert है, पहले से इतने special है, लेकिन अगर आप special child को, मतलब gifted बच्चों को special classes नहीं दोगे, तो वो अपना adjustment नहीं कर पाएंगे society में, मतलब उनको पता नहीं होगा कि अपनी skills को कहां use करना है, वो शायद उसका मालीजे कोई बच्चा बहुत दोशी आ रहे है, चिक है, और उसमे scientific knowledge है, या फिर एक मतलब इतनी जादा ability है कि वो कुछ नहीं कुछ नहीं discover कर सकता है, future में आगे जाके scientist बन जाए, मालीजे bomb का उ अगर उसको अपने proper guidance ही है, कि positive way में है, negative नहीं है, तो वो क्या होगा, bomb का विशकार करने के बाद उसको अपनी सरकार यानि कि government को सोब देगा, कि इसको हम अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए, बचाव के लिए, अपने सैनिकों के लिए use कर सकते हैं, लेकिन अगर माल का विशकार के वो terrorism फैला सकता है, और अपने self, मतलब अपने लिए सोच सकता है, कि सिर्फ मेरे लिए अच्छा ही होने चाहिए, बाकी दुनियादारी से मुझे क्या मतलब, ठीक है, तो ये चीज़े क्या आती है, कि arrangement proper होना चाहिए, special classes आप रख सकते हैं, बच्चे को किसे adjustment करना है, क्या उसके लिए negative है, क्या positive है, उसको guidance प्रोवाइड करनी है, ठीक है, उसके बाद आते हैं आपके instruction, instruction में मैंने आपको बताई दिया, कि बच्चे को समझने में help करनी है, आपको direct, indirect और self-directed बनाना है, बच्चे को ये पता होने चाहिए, कि उसके उदेशे क्या ह है, उसको अपनी skills कहां use करनी है, teaching में कैसे करनी है, career में कैसे करनी है, society में कैसे करनी है, तो उसके लिए instructions proper होने चाहिए, ठीक है, उसके बाद होती है, able और effective teacher, यानि कि इन बच्चों की शिक्षा के लिए योग्या अध्यापक होने चाहिए, अध्यापक बोधिक रूप से समक्ष होना चाहिए, उसमें सभी प्रकार के परष्णों की उत्तर देने की शमता होनी चाहिए, मतलब एक able teacher होना चाहिए, classroom के अंदर, teacher को ये पता होना चाहिए, कि आपकी class के अंदर क्या है, different type of students है, उसमें gifted भी है, normal भी है, और mentally retired भी है, तो आपको ये सामनी, अगर normal child क कोश्चन करते हैं, आप उसका answer कर दोगे, लेकिन अगर आपके अंदर इतनी ability नहीं है, कि ए gifted child आप से कुछ extra पूछ ले, कि माम आपने ये चीज़ पढ़ा दी, लेकिन अगर ऐसा हो गया, तो क्या होगा, या माम ऐसा हो सकता है या नहीं हो सकता, तो आपके अंदर वो abilities हो proper answer कर सके, ठीक है, as a teacher आपकी responsibility बन दी कि बच्चों की interest और एक जो curiosity होती है, जिग्यासा होती है, आप उसको शान्त कर सके, जब तक आप gifted child students की curiosity को शान्त नहीं करेंगे, तब तक क्या है, बच्चों के अंदर न, ये चीज़ आपके two words क्या होगी, negative ले जाएगा, कि माम को क कुछ नहीं आता, मैं हम तो बस ऐसी आती है, पढ़ाती है, चली जाती है, सिब बुकिश language सोच के, मतलब पढ़ा के चली जाती है, ठीक है, तो इसलिए teacher को खुद में इतना abilities होनी चाहिए, इतनी able होनी चाहिए, कि वो किसी भी प्रकार के questions का answer कर सके, बच्चों को, ठीक है especially gifted child का, उसके बाद आता है, education of social experiences and culture, अब आपको बच्चे को अपनी social life, उसका culture, उसकी संस्कृती से connect करना है, कि उसको उसकी importance बतानी है, उसकी ethics बतानी है, values बतानी है, जो उसकी creativity है, कि उसकी social life में वो कैसे adjust करें, ठीक है? अब आपको gifted child की education भी पता चल गई, कि education की इस रूप में देनी चाहिए है, हमें gifted child की, ठीक है? तो first point आपका बिलकुल clear हो गया होगा, आई हो, अब second point आता है आपका, यानि कि second type of जो आपके special child है, वो कौन से है? वो है आपके backward child. ओके second point आता है आपके backward child, यानि कि पिछडे वे बालक, अब पिछडे वे बालक कैसे होते हैं? backward children आपके वो होते हैं, जो पढ़ाई में, society के अंदर, education में या society के अंदर, adjustment में, knowledge में, अपने बाकी classroom friends से, या अपने colleagues से कही ना कहीं पीछे रहते हैं? मतलब माल लिजए अगर आपके classroom के अंदर 10 बच्चे हैं, तो उसमें एक बच्चा अगर ऐसा है कि बाकी 9 बच्चों का level यहाँ पे है, लेकिन एक बच्चे का level यहाँ पे है, mental level उससे नीचे है, तो वो क्या हुआ? पढ़ाई में भी पीछे हुआ, social life में भी पीछे हुआ, creativity में भी पीछे हुआ, सभी चिचों में कैए, पीछे हैं बाकी बच्चों से, तो वो इन वाले बच्चों से जो उपर है, उसके सहपार्टी हैं, मतलब उसके classmates हैं, उनसे कही ना कहीं रूप में पिछड़ा हुआ ह तो जो बच्चे अपनी education में, या creativity में, या बाकी किसी भी quality में, शिक्षा में, या mental level में, अपने सहपार्टियों या समकक्षियों से, यानि कि जो आपके classmates हैं, उनसे किसी ना किसी रूप में पीछे रहते हैं, वो होते हैं आपके पिछड़े हुए बालग, यानि कि backward classes, backward children अब two type of backward आपके childrens आते हैं, backward childs आपके कितने type के होते हैं, two type के होते हैं, पहला होता है आपका journal, यानि कि समान्य पिछड़े बालग और विशिष्ट पिछड़ापन, यानि कि विशिष्ट पिछड़े बालग, यानि कि विशिष्ट पिछड़े बालग, यानि कि अब आपके समाने पिछोडे बारा कियानी कि Journal Child कौन से होते है, Journal Backward Child, वो होते हैं, जब बच्चों में एक ही विश्य है ना आता हो, तथा बच्चा, जब सभी विश्यों में पिछड जाए, मतलब बच्चे के अंदर कोई भी टॉपिक से रेलेटेड, कोई भी सब्जेक्स से related knowledge ना हो और वो जर्णली सभी सब्जेक्स में पिछडता हुआ चला जाए माल लिजे कि आपने classroom में आपको पता है आपके सभी सब्जेक्स के अलग-अलग period लगते हैं ठीक है तो math का है, science का है, social science का है, home science का है, physical education का है तो जो बच्चा same condition में सभी अपने subjects में, एक विश्य है नहीं, सभी में, सारे subjects में पिछडता हुआ चला जाएगा मतलब सभी subjects में पीछे रहेगा, सभी अपने बाकी सह पाटियों से, मतलब classroom में अगर 10 बच्चे हैं और 9 बच्चे, math में भी अच्छे है, science में भी अच्छे है, home science में भी अच्छे है, physical education में भी अच्छे है लेकिन specify, vicious पिछड़ापन, याने कि vicious पिछड़े बैलक कौन से होते है, जो एक या दो विशियों में पिछड़ापन हो, जिनमें एक या दो विशियों में पिछड़ जाए, backward है, मतलब माली जैसा हो सकता है कि किसी बच्चे को math बहुत अच्छी आते हैं, लेकिन science नहीं आती वो science में बहुत लो है, backward है, पिछड़ा हो है, और home science बहुत अच्छी आते हैं, लेकिन physical education में लो है तो उसने क्या किया, कि दो subjects में तो वो बिल्कुल उपर है, लेकिन दो subjects में बिल्कुल नीचे है, तो मतलब वो क्या होगे, आपका specify, यानि कि math में अच्छा है और माली जै, physical education में अच्छा है, लेकिन science में अच्छा नहीं है, और home science में अच्छा नहीं है तो यानि कि ये जो दो subjects के अंदर बच्चे का पिछड़ापन है, तो वो हो गया आपका wishes, यानि कि specify पिछड़ापन, यानि कि कि किसी कि विश्ये में पिछड़ापन, ठीक है अब बात करते है, causes of backward child, मतलब कारण क्या है अब आपको पता है कि हमने ये discuss कर लिया, कि backward child क्या होते हैं, पिछड़े बालक, जो कहीं ना कहीं slow learners होते हैं, या सीखने में कोई कमी आ रही है, या आपने बाकी बच्चों से mental level में, education में सभी चीज़ में कमी रहती है, ठीक है अब वो two type के है, general और specify, तो उसके कारण क्या है, कोई नो कोई तो reason रहा होगा, जो वो पिछड़ गए है, तो हम उसको improve कैसे कर सकते हैं, जब तक कारण पता नहीं सलेगा, तब तक हम उसको improve नहीं कर सकते हैं, तो first of all हम कारण पे बात करते हैं, कि उसके causes क्या है, यानि कि बालकों के पिछड़े बन के क्या कारण है, पहला कारण है बोधिक शमता की कमी, यानि कि बच्चों का जो mental level होता है, वो normal नहीं होता है, मतलब हो सकता है, classroom के अंदर जो 10 बच्चे हैं, उसमें से 5 बच्चों का IQ level तो 70 से 90 के बीच है, मतलब normal है, सीख सकते हैं, और कुछ का 90 से 20 ये भी normal है, और कुछ का हो गया 20 से above, तो मतलब ये तो बहुत जादा superior बच्चे हो गए, तो अब जो backward है, उनका IQ level क्या हो सकता है, थोड़ा कम हो सकता है, तो क्या पता उनका IQ level 40 और 50 या 59 वाला हो, तो इसी दिए एक reason क्या हो गया, आपका बहुत एक शमता, यानि कि mental level हो गया बच्चे के पिछड़ने का, कि शायद उस एक बच्चे का जो पिछड़ गया है classroom में बाकी 9 बच्चों से, उसका IQ level low हो बाकी बच्चों से, ठीक है, first reason तो ये हो गया, second reason आता है बातावरन का प्रभाव, यानि कि आपके environment का फरक, अब आपके environment का कैसे फरक पड़ आप जो बच्चे के उपर सबसे जादा effect डालता है, वो आपका environment से होता है, environment कैसे आपको effect करता है, अगर कोई बच्चा मार लीजे जो वो एक बच्चा है, कि वो 9 बच्चों से पिछड़ा हूँ है, उसका family background शायद ऐसा हो, जहां पे कोई भी educated ना हो, उसके mom dad educated ना हो, उस नहीं मिलेगी, proper guidance नहीं मिलेगी, तो इसलिए वो भी कही ना कही एजुकेशनली पिछड़ता हूँ चला जाएगा, mental level में भी पिछड़ गया, तो यह चीज़ हो सकती है, ऐसा हो सकता है कि जो बाकी 9 बच्चे हैं, उनका जो environment है, वो इतना proper हो कि वहां पे सारे उसके mom dad कहां पड़ेगा, उस बच्चे के उपर पड़ेगा, कि वो भी सारा टाइम पढ़ाई में रहेगा, या उसको proper guidance मिलती जाएगी, instruction मिलते रहेगी, उसको career counseling मिलती रहेगी, कि आपको कब कहां पे क्या चीज़ अच्छी करनी है, क्या चीज़ अच्छी नहीं करनी है, तो यह यह भी एक reason है, बच्चे के पिछडने का, ठीक है, environment, third point आता है, physical defects, यानी की शारिरिक दोश, इसमें क्या होता है, कि बच्चे अपने शारिरिक दोशों के कारण भी पिछडते हुए रह जाता है, classroom में, कि वो बाकी बच्चों से पीछे रह जाते हैं, अब शारिरिक दोश कुछ कौन से हो सकते हैं, जैसे कोई गुंगा होता है, बहरे होते हैं, और किसी में मतलब देखने की blackboard की इतनी clarity नहीं होती, ठीक से देख नहीं पाते हैं, देखने की शमता नहीं होती, कुछ ठीक से सुन नहीं पाते हैं, तो जैसे हमारे गुंगे, बहरे, अंदे, या किस कि मूल कारण से विकलांगता आ जाती है कि पैरलाइज हो जाती है बॉडी और इस ताइप से तो वो सारे हमारे किस्प में आते हैं शारे दिख दोश में आते हैं कि इन जिन बच्चों के साथ यह रीजन्स होते हैं कि वो ठीक से देख नहीं पाते प्रॉपर मार लीजे कोई पच्च आपने सीड़ पे तहरा और उसको ठीक से दिखाई नहीं देता है तो ब्लैक बोट को भी ठीक से नहीं देख पैगा उसकी अप्रप्द समझेगा उसकी समझेगा तो एसले वहां पे पिछड जाता है उसको चीज समझ यह आती तो वो बाकी points को भी छोड़ देता है ठीक है तो और जिनको proper सुनाई नहीं दे रहा वो नहीं समझ पाएंगे मैम की बाग को तो यह reason भी हो सकता है कि शारिरिक दोश का भी reason हो सकता है और सोभाव संबंदित दोश यानि कि behavior बच्चे के behavior भी क्या है problem create कर सकते हैं उसके पिछड़े पन में एक reason हो सकता है क्यों क्योंकि कई बच्चे ऐसे होते हैं जो proper behavior नहीं करते हैं पास्रूम टीचिंग के अंदर या अपनी emotions को control नहीं कर पाते हैं कोई चीज याद आ गई पुरानी तो तुरंद रोना शुरू कर दिया हसना शुरू कर दिया तो वहां पर क्या होता है उनका proper attention नहीं होता है ध्यान नहीं होता है पढ़ाई की तरफ वहां पर वो लोग इस काम की तरफ इतने focus नहीं होते कि मुझे एक काम proper way में करना है या इसमें कुछ अच्छा चीफ करना है तो उसमें क्या होता है कि बच्चे उस रीजन से भी एक कारण है उनके बच्चे का पिछडने का क्योंकि बच्चे को जब तक अपनी duties नहीं पता होगी अपनी responsibilities के प्रत अब आता है education for backward child अब हमें कारण पता चल गए कि किन किन रीजन से बच्चे पिछड जाते हैं क्या क्या रीजन्स बताया मैंने आपको revise कर लेते हैं फर्स्ट बताया mental ability यानि कि बौधिक शम्ता सेकेंड बताया मैंने environment reason हो सकता है वातावरन थर्ड उसके बाद बताया कि जो बच्चे के शारिरिक दोश है यानि कि physical deficiency है वो problem create कर सकती है बच्चे के अपना खुद का interest या उसका behavior interfere कर सकता है और third अपने duties और responsibilities नहीं पता होती last वो आपके लिए कारण हो सकता है अब आता है education अब हमें कारण पता चल गए तो अब हमें education बच्चे को कैसी provide करानी है उस पे बात करते हैं जो आपके backward child होते हैं पिछड़े वे बालक होते हैं तो आपको पता है कि किन-किन कारण से वो पिछड़ रहे हैं तो आपको क्या है उनके लिए special classes देनी है उनको special attention देनी है उनको special attention देनी है आपको ताकि वो अच्छा आपके तुरूँ सीख सके ठीक है तो first जो हमारा बच्चे के लिए education provide करानी है उसका first point है व्यक्त व्यक्तिकत ध्यान यानिकि individual attention अध्यापक को बच्चों की समस्या को लेकर व्यक्तिकत ध्यान देना चाहिए teacher को यानिकि as a teacher आपको पता है कि किन कारण से बच्चा class में पिछड रहा है कि उसके physical कोई problem है physically mentally कोई problem है environment से related problem है तो आपको उसी से related उसको individual attention देनी है ताकि आप उसकी problem को short out कर सके ठीक है उसके बाद आता है education according to mental ability आप backward बच्चे के यानिकि backward children's के according जो पिछडे वे बालक है उनके कारण को जानते हुए साथ साथ उनकी mental ability के according ही उनकी education दे जरूरी नहीं ना class में सारे बच्चे इस IQ level के हैं जो बच्चे इस IQ level के है 40-59 वाले आप उनके according भी education provide अपनी classroom के अंदर करवा सकते हैं आपको उनकी mental ability को लेके चलना है कि बच्चे का age level यह है mental level यह है तो मैं बच्चे को जो education दूँ वो उसकी mental ability के according दूँ चाहे थोड़ी slow पढ़ाऊं एक चीज़ को ददस बार समझाऊं extra classes दूँ लेकिन बच्चों को properly समझा सकूं ठीक है उसके बाद आता है एक उचित वातावरन प्रोवाइड करना बच्चे को एक appropriate environment प्रोवाइड करना अगर उसका जो background है मतलब family background है वो इतने strong नहीं है कि सभी educated है या नहीं तो आप उसको as a teacher एक proper education प्रोवाइड करा सकते हो उसके जो बाकी colleagues है मतलब बाकी जो classmates है उन से proper way में interact कर आ सकते है education में कि उनको वो instruction दे guidance दे आप as a teacher बच्चे को properly guide कर सकते हो कि आपको कहां पर अपनी education का use करना है या आप कौन कौन सी problem face कर रहे हो तो आपको यह चीज़ अच्छी करनी है यह चीज़ अच्छी नहीं कर सकते हैं खेल खेल के द्वारा कर आ सकते हो demonstration के द्वारा करवा सकते हो participation करवा सकते हो उनको motivate कर सकते हो ठीक है और उसके बाद आता है शारिरिक सुधारों में सुधार मतलब अगर शारिरिक रूप से बच्चों में कोई दोश पाए जाते हैं जो अभी हमने एक reason बताया तो आप उनको सुधार सकते हैं जैसे किसी को blackboard नह लिखता है आई टेस कराई एंको चश्मा प्रोवाइड कराया जाए तो वो क्या होगा उसका वो शारिरिक दोश का है कुछ कम हो जाएगा तो वो आपकी बात को जो लिखी भी बात है उसको देख सकता है सुन सकता है समझ सकता है जो ऐसी बहरे बच्चे होते हैं मतलब defensive ही ह आने के लिए ठीक है अब आते हैं इसके बाद type of backward children देखें पिछडेवे बालक जो भी हमने बात करी वो किसी भी रूप में पिछड सकते हैं अब मैंने उसके अंदर आपको journal और एक specify बताया था राइट ओके तो जो मैंने आपको ये बताया था कि जो हमारी backward child होते हैं वो ये तो journal backward होते हैं जो एक विश्यों में पिछड जाते हैं और आपके specify जो किनी किनी subjects के अंदर पिछड जाते हैं एक दो में लेकिन type of backwards कितने होते हैं वो three types के होते हैं three types कैसे हो गए फॉर्स्ट आपका अब यह आगे हमारे type of backward children अब three type of backward students होते हैं आपको पता है तीन प्रकाड जो पिछडे वे बालक होते हैं वो तीन प्रकाड से रखे गया हैं यहादे यहीनिक त्री टाइप रखे गया है कि किन किन कितने types के हमारे backward children होते हैं किन रीजन से वो पिछड आते हैं फरेस्ट त्विजीगल हैन्डिकैप में जैसे मैंने आपको बता दिया घुंगे होते हैं एक टांग से चल नहीं पाते हैं पैर से उनके हाथ में प्रॉबलम होते हैं यह परिलाइज हो जाते हैं या फिर उनको उसमें और प्लीजbir आपका है आगे फिजीकल में ठीक है और सेकेंड वान है हमारा मेंटली डिस्टर्ब रिटायर्ड जो बच्ची होते हैं जिनकी मानसी जो योगयत होते हैं यानि कि मेंटल एबिलेटी होती है जो बुद्धी मता होती है आईक्यू लेवल होता है आपका वो समानने से यानि कि बच्चों से कम होता है ठीक है उसके बाद आगे हैं emotional disturb यानि कि emotionally weak जो होते हैं वो भी आपके backward childrens आते हैं जो अपने emotions को control नहीं कर पाते हैं जिनको यह नहीं पता होता कि आपको कहाँ पे कौनसे emotions use करना है कब उनको control करना है कब feel करना है कब express करना है ठीक है वो भी आपके कि में आते हैं backward children's के अंदर आते हैं अब इसके बाद थर्ड टाइप बात करते हैं ठीक है थर्ड टाइप जो आपका आता है दो टाइप हमने discuss कर लिए हैं फर्स आपका gifted child होता है special child में second आपका backward children's होता है और थर्ड टाइप आपका creative child यानि कि surgeon शील बालक surgeon शील बालक कौन से होते हैं जिनके अंदर किसी भी चीज़ को लेके अपने thoughts होते हैं अपनी creativity होती है मतलब जो creative child होते हैं उनका भी जो IQ level होता है 120 या 120 से above होता है मतलब normal child से उपर ही होते हैं और इन बच्चों में क्या होता है हर topic को लेकर सोचनी की जो power होती है thinking होती है वो extra होती है extra word होती है divergent thinking होती है मतलब अगर माल लीजे मैं यहाँ पर एक glass रख दूँ और उसको बोलू कि अब इसके बारे में बताओ कि क्या है तो शायद कुछ लोग इसको आधा खाली देखें लेकिन कुछ लोग हो सकते हैं इसको आधा भरा हुआ भी रेख सकते हैं तो सबकी क्या है अपनी सोचने की thinking है तो इसलिए जो creative child होते हैं जो उनकी सोचने की शक्ती है जो thinking power है जो thoughts है वो क्या है divergent होती है वो एक topic पर 100 तरीके से सोच सकते हैं और convergent thinking वाले कौन से बच्ची होते हैं जो एक topic पर एक ही view से सोच पाए लेकिन अगर इस view को मैं लेकर चलूँ कि और मैंने creative बच्चे के सामने ही रखा तो वो इसको लेके 100 तरीके से सोच सकते हैं कि यह आदा भरा है आदा खाली है इसमें यह चीज़ है उसमें वह चीज़ है ठीक है तो वह होते हैं आपके creative students जिनका IQ level 120 या 120 से अधिक होता है ठ करते हैं character statistics of creative students यानि कि विशेष्टाएं बताते हैं कि creative child के अंदर क्या क्या विशेष्टाएं पाई जाती है क्या क्या characteristics होती है कैसे बच्चे होते हैं पहली बात उनका IQ level होता है 120 120 से जाधा होता है second चीज किसी भी काम को करते समय हट कर सोचते हैं मतलब एक normal बच्चा क्या है मैंने आपको जैसे यहाँ पर बता दिया सबको दिखाएंगे तो शायद एक ही point से सोचे कि माम यह तो आदा खाली है ठीक है तो बच्चा क्या उसका second thought भी लेके आ सकता है creative की नहीं आदा खाली म आदा भरा हुआ है ठीक है तो इसलिए बाकी बच्चों से क्या extra सोचता है हट के सोचता है उसके बाद किसी भी चीज को जब explain करेगा तो अलग-अलग धंग से कर सकता है यह नहीं कि जो चीज पुराने तरीके से चली आ रही है पुरानी विचार्दार है उसी को लेके बच बचा चले for example मान लीजे कि जैसे हम लोग alphabets बढ़ाते हैं English में A for apple, B for ball तो इस स्टार्टिंग से क्या विचार्दार है चली आ रही है कि A for apple ही बढ़ाया जाता है classroom के अंदर ठीक है तो जो creative child होते हैं मतलब जिनमें surgeon शीलता होती है तो वो A for एहमदाबाद भी बोलेगा वो कहेगा माम A for apple ही क्यों A for एहमदाबाद भी होता है A for तो artist भी होता है ऐसी चीज़े बच्चा क्या है और लेकर आएगा creativity दिखाएगा अब बच्चे को आप सूचे कि यह words कहां से पता चले जब बच्चा इतना divergent thinking वाला होता है इतना creative होता है तो वो क्या होता है researcher होता ना को तो कुछ ना कुछ निकालता ही रहता है खोजता रहता है ठीक है तो अपने thoughts रखना अपनी अपने आपको present करना इस type के जो creative child मतलब creativity child होती है बच्चे के अंदर वो देखी जाती है ठीक है उसके बाद संबेजन शीलादिक होती है मतलब उनके अंदर क्या एक curiosity देख से सोचेंगे समझेंगे ऐसी क्यूं है ऐसी क्यूं नहीं है यह क्या है वो क्या है उनके अंदर curiosity रहती है हर बात को जानने की जग्यासा बनी रहती है ठीक है यह हो गई आपकी characteristics of creative child ठीक है अब बात करते है education of creative child अब आपको पता चल गया है कि creative child कैसे होते किते special होते उनको क education कैसी provide करेंगे जब वो 120 से उपर है जैसे हमने gifted child पढ़ा था तो वैसी उनको education provide करेंगे जैसे प्रतियोगिता उनके लिए आप quiz organize करेंगे extra को करीकुर हम activities organize करेंगे ताकि वो अपनी creativity ने इसको बाहर लेकर आए debates रखेंगे, painting competition रखेंगे, discussion रखेंगे तो वो क्या होगी एक topic के उपर जब उनकी विचार दा रहा है या thoughts होगी वो बाहर आएंगी अपने आपको कैसे explain करना है वो चीज़े बाहर आएंगी, present कैसे करना है वो चीज़े बाहर आएंगी, उनके सोचने की power increase होगी ठीक है और उसके बाद आप individually उन पर ध्यान दे के उनकी creativity को एक अच्छे तरह से modify कर सकते हैं कि उनको बता सकते हैं कि आप अपने लिये जो भी सोच समझ रहे हैं उसको आप आगे कहां use कर सकते हैं कहां use नहीं कर सकते हैं और प्रियोग शालाओं का उपलब कर सकते हैं यानि कि laboratories और libraries और clubs यह सारी facilities आप बच्चों को provide कर आ सकते हैं तो वहाँ पे भी क्या होगा जो आपके creative child होते हैं वो laboratories और labs और clubs वेगरा में अपनी creativity क्या है खुल कर बाहर लाने के लिए try करते हैं कि वो कुछ ना कुछ experiments वहाँ पे करते रहते हैं ठीक है यह था आपका third type अब उसके बाद आता है आपका fourth type ओके अब आपका आता है fourth type जो आपके special child में आते हैं four type है आपका problematic child यानि कि समस्या आत्मक बालक अब समस्या आत्मक बालक से आप क्या समझते हैं कि जिनको कोई ना कोई problem होती होगी जिनको समस्या होती होगी वो वाले बच्छे आएंगे इसके अंदर वो वाले बच्छे नहीं आएंगे इसके अंदर वो वाले बच्छी आएंगे problematic child within जो दूसरों के लिए problem create करते हैं मतलब माल लीजे आप class में कोई topic से related मतलब कोई content कुछ पढ़ा रहा है कोई topic पढ़ा रहा है तो जो बचन disturbance करते रहते हैं एक दूसरे को इशारे कर रहे हैं नाकून चबा रहे हैं टेबल के ऊपर टिक टॉक कर रहे हैं या अपस में कुछ गुसर गुसर कर्वर्षेशन कर रहे हैं या फिर किसी भी चीज़ का शो शराबा कर रहे हैं कुछी चीज़ को समझ नहीं रहे हैं जूट बोल रहे हैं या फिर क्लास से भाग जाते हैं या पीरिट्स गोल करते हैं तो वह वाले कौन से students होते हैं वह आपके problematic child होते हैं यानि कि समस्यात्मक बालक होते हैं ठीक है अब समस्यात्मक बालक की शिक्षा और उप्चार अब आपको पता चल गया समस्यात्मक जो problem create करने वाले बच्चे होते हैं उनको कैसी education provide करानी चाहिए और उनको क्या remedies देने चाहिए जिससे वह problem create ना करें वह शान्त हो जाएं या बाकी बच्चों के साथ adjust करके चले उन्हें support करें उनकी help करें ठीक है तो जो होते हैं शरार्ती टाइप बच्चे वह वाले बच्चे ठीक है अब उनकी problems और उनकी education पर बात कर लेते हैं घरेलू बात्ता वरन में सुधार पहला point है कि हो सकता है जो यह problematic child होते हैं जो मतलब शरार्ती होते हैं इस type की problem create करते हैं एक classroom से भाग जाते हैं period school करते हैं तो शायद उनका जो घर का environment है वो appropriate ना हो मतलब होता है ना कुछ families में की कले होती रहती है पेरेंस की आपस में relationship सच्छे नहीं होते हैं लडाई यहां होती हैं अब इसके बारे में बात कर लिए हैं हमने की problematic child कौन से होते हैं समस्यात्मत बालक कौन से होते हैं जो problem create करते हैं ठीक है अब किसके बारे में बात करनी है अब बात करनी है treatment and education for a problematic child मतलब उनको कैसी शिक् या उनके साथ क्या treatment देना चाहिए उन बच्चों को जो उनकी problems मतलब problematic child के लिए ताकि वो problem create ना करें सही रास्ते पे आ जाएं समझे बात को और एक decent बच्चे की तरह behave करें ठीक है तो उसमें first point आता है घरेलू वातवरेंड में सुधार यानि की जो उसका home environment होता है आपको उसके लिए कुछ सुधार करना है कुछ implement करना है तो उसमें कैसे करेंगे आपको पता है कुछ families में क्या होता है कुछ बच्चों के साथ हो सकता है हर किसी की family का environment एक जैसा नहीं होता ह है ठीक है किसी का बहुत शान्त महौल होता है घर का किसी का बिलकुल हसी मजाक वाला महौल होता है यह किसी-किसी घर में हमेशे लडाई जगड़े या कले होती रहती है तो वहाँ पर क्या होता है यह सारी चीज़े के बच्चे के उपर effect करती है जिन घरों में जालत और वहां पर अगर कोई प्रॉब्लम भी फेस करता है तो अपने पेरंस से क्या है फैमिलियर नहीं हो पाता है कहने में ड़ता है कि पापा हमेशा गुस्से में रहते हैं मम्मा के मतलब इस तरह से बिहेवियर रहता है तो वो लोग मुझे भी डाटेंगे अगर मैंने उनके सा से हर बात कहने के लिए डरता है . तो वह सात्र बच् बाहर ही बाहर रहता है और इस तरह कि अपनी जो मन के अंदर यह सारी चीज़े होती हैं बच्चे के जो उशको इस तरह से अलग थलग रखते हैं या problem create करते हैं तो वो सारी चीज़ें निकालने के लिए वो यह disturbance या क्या होता है या depression में आ जाता है या ऐसी हरकते करने लगता है कि दूसरों को problem create होती है पहला point यह है हमारा कि तो ऐसे बच्चों के लिए हमें क्या करना चाहिए पहले उसके family environment को समझना चाहिए और दूसरी यह कि उसके लिए फिर वैसा ही environment create किया जाए ताकि उसको एक proper education और guidance आप दे सको क्योंकि यह बच्चे ऐसे ही होते जरूरी नहीं है क्या पता है बहुत superior हो सकते हैं mental level अच्छा हो सकता है लेकिन इनको proper environment नहीं मिला होता guidance नहीं मिले होती ही और यह इस तरह से शरार्ते करते हैं ठीक है second point आता है अच्छी अध्यापन विदी यानि कि good teaching methods आप अच्छे teaching methods के थुरू भी बच्चों को teaching provide करा सकते हैं इसमें आप क्या कर सकते है कि छोटे बच्चों को पढ़ाते हैं समयिद्यापन विदी आप को पता है कि आपको पता है कि छोटे बच्चों को अगर आप teaching करवा रहे हो तो उसमें क्या करोगे आप kindergarten विदी यूज करोगे, montessori वी यूज करोगे, play way method, activity method, यह ये सारे methods आप क्या है उसके अंदर यूज करोगे जो छोटे बच्चे है और बड़े बच्चों के लिए आप कौन से methods यूज करोगे जो बच्चे के लिए जैसे कि demonstration हो गया, discussion हो गया और activity based, activity नहीं आएगा बड़े बच्चों के लिए बड़े बच्चों के लिए आएगा discussion हो गया और आपका demonstration हो गया, lecture methods हो गया, problem solving हो गया, deductive हो गया तो ये सारे method का आएगे आपके बड़े बच्चों के लिए आएगे तो as a teacher आपको पता होना चाहिए कि problematic बच्चे जो समस्यात्मक बालक है उनकी problem को short out करने के लिए अपनी teaching इतनी effective करनी है methods के through ताकि वो ये disturbance ना करे class में, show शराबा ना करे, इशारे ना करे, जूट ना बोले और drop out ना करे, या periods बंग ना करे, तो उनका interest रवलप करना है आपको classroom में कि बच्चे एक तरह से सभी के साथ मिलजूल कर बढ़े, learning effective हो सके और बाकी चीज़े ठीक है उसके बाद आता है school का अनुशाशन, मतलब आपका discipline of school environment, तो उसमें क्या होता है, कि आपको बच्चों के लिए एक ऐसा environment प्रोवाइट कराना है, जो उनके adjustment के according हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, जिसमें बच्चों के लिए निरिस्ता, boring, laziness, नींद आ रही है, यह सारी प्रोपर लाइटिंग नहीं है, हवा आने की facilities नहीं है, गर्मी लग रही है, और तो बच्चे क्या करेंगे, वैसी condition में properly पढ़ नहीं सकेंगे, disturbance होगी, क्योंकि दो बच्चे पढ़ रहे हैं, तो तीन करेंगे कि छोड़ना है, गर्मी लग रही है, क्या पढ़ना, यह सार आपकी response से बटिए, कि बच्चों को एक अच्छे वे में provide करा सकें, ठीक है, उसके बाद आता है, बच्चे की अभी रूची, अभी शमता की अनुसाय, यानि की education according to interest and their aptitude, अगर आप problematic child को इस तरह की education provide कराते हैं, कि वो उनके interest के according हो, उनके aptitude के level के according हो, तो बच्चे क्या है, drop out नहीं करेंगे, आपके class में उतना ही interest लेंगे, एक जगा बैट के लग के time से पढ़ेंगे, homework करके लाएंगे, बागी बच्चों के लिए problem create नहीं करेंगे, active learner रहेंगे, और supporters रहेंगे, helpers रहेंगे, तो बागी बच्चों के साथ सयोग करके teaching करेंगे, ठीक है, उसके यह बाद आता है, last point, मनोरंजन की सुवीदा है, यानि की facilities of entertainment, आप entertainment क्या, entertainment यह नहीं कि आप बच्चों को खड़ा करवा के, कि चलो dance करके दिखाओ, तो चलो singing करके दिखाओ, यह सारी चीज़े नहीं, आप teaching effective कर सकते हो, अपनी मतलब teaching learning process आप ऐसे कर सकते हो, कि वहाँ पे active रहें बच्चे और entertainment रहें, मतलब उनकी मनोरंजन हो सके, जिससे बच्चे टाइम टाइम पे, जैसे आप किसी content से related play करवा सकते हो, drama करवा सकते हो, नाटक करवा सकते हो, कानी कथन कह सकते हो, ठीक है, यह सारी चीज़े, और उसी के according को एक game play करवा सकते हो, यह सारी हो जाएगे और बच्चे को content learn करने में भी easy होगा, और वो जो problematic students है, जो problem create कर रहे है, उनका भी mind उस जगह पर लगेगा और वो problem करना कम कर देंगे, ठीक है, उसके बाद आता है last हमारा जो type है, last and fifth point आता है, हमारा delicate child यानि की अपराधी बालक, अपराधी बालक कौन से होते हैं, अपराधी बालक के कानूनी पद है, इसका दात पर ये उन बालकों के अपराधों से होता है, जिनकी आयू 16, 17, 18 साल से कम होती है, जैसे चोरी करते हैं बच्चे, मार पीट करते हैं, खून करने वाले और rapist जो होते हैं वो, तो अपराध मतलब आपको पते हैं जो ये सजा भी मिलती है, तो ठीक है, ऐसा कोई गुनाह करना जिसके टूर्स आपको कानूनी रूप से, यानि कि according to law आपको उसकी punishment मिल रही है, ठीक है, और वो आपने सुना है, जुविलियन होम साइट्स में भेज देते हैं, जो 18 साल से कम उमर के बच्चे को ये अपराध करते है कि रेप कर दिया किसी का, या फिर चोरी की, या मर्डर कर देते हैं, तो उनको क्या जुविलियन होमस में भेज देते हैं, सुधार आत्मा जो ग्रे होता है, उसमें भेज देते हैं, वो बेसिकली के लिए होता है, जो 18 साल से कम उमर के बालक होते हैं, और उन्होंने कोई अ अब अपरादी बालक के उच्चार और शिक्षा, अब अपरादी बालक को कैसी education प्रवाइट करानी चाहिए, या उसके remedials क्या है, ठीक है, पहली बाद, जो हमारे equivalent child होते हैं, यानि क्या अपरादी बालक होते हैं, वो two types के होते हैं, निरोध आत्मक प्रवर्दियां और preventive measure, preventive क्या होता है, इन प्रवर्दियों के समर्तों को का विश्वाश है, कि किसी बालकों को अपरादी बनाकर, फिर उसमें सुधार लाने की अपेक्षा कहीं, अच्छा है कि अपरादी बनने से रोक लिया जाए, मतलब जो आपके preventive measures के thoughts रखते हैं, मतलब एक तरह से prevent कर करना, इस चीज़ का वेट नहीं करना, कि पहले बच्चे अपराद करें, मतलब कोई जोर्म करें, धन उनको सुधारा जाए, preventive होता है कि ऐसी conditions और facilities, ऐसी guidance या instruction बच्चों को दिये जाए, जिससे वो अपरादी न करे, तो उसके बाद सुधारने का कोई वो ही नहीं है कि हम बच्चे अपराद की तरफ जाए ही ना, ऐसा कुछ गलत कदम उठाए ही ना, ठीक है, ये नहीं करना हमें, कि ठीक है, बच्चे ने अपराद कर दिया, तो अब उससे सुधार लेंगे, उसकी गलतियों को सुधार लेंगे, वो चीज़ नहीं करनी, क्यूंकि उसमें एक harmfulness ये है, एक negative point ये है, कि कई conditions में होता है, कि बच्चे सुधर जाते है, कि हमें punishment मिली, तो आप हमें सुधर नहीं, ऐसा दुबारा नहीं करना, लेकिन कई conditions में बच्चों के साथ ये होता है, कि ठीक है, यार, punishment, मतलब ये गुना किया, punishment मिल गई, ठीक है, अगली बार गुस्स आपका preventive measure, और दूसरा होता है, corrective measures, यानि कि उसके अंदर आते हैं, कि ये विदिया बालक के अपरादी होने के बाद अपनाई जाती है, ठीक है, corrective measure हो गया, कि बच्चे ने अपराद कर दिया, then आप उसको क्या करेंगे, remedial करेंगे, आप उसको सुधारेंगे, ठीक है, अब एक और चीज़, जो first point है, preventive measure, तो preventive measure में क्या होता है, कुछ महते पुन प्रवर्दियां या points रखे गए हैं, जैसे कि आप उन बच्चों को कैसे सुधार सकते हैं, उस condition में, देखो, जो मेरा ये अपरादी बच्चे का वो है न, मतलब point है, इसके अंदर हम जो discuss कर र divide करानी है, और उनके लिए क्या चीज़ उप्चार, यानि कि remedial करनी है, तो वो उसमें उप्चार में और education में two types divide कर दिये गए, first type तो हो गया, आपका preventive measure, और second type हो गया आपका corrective measure, ठीक है, अब first type यानि कि preventive measure के अंदर, बच्चे को कैसी education देनी चाहिए, बच्चे को कैस सुधारना चाहिए, सुधारना कैसे चाहिए, माता पितना, पिता के स्ने और ध्यान के according, मतलब अगर आपके parents आप पे ध्यान देते हैं, या आपको प्यार करते हैं, तो आप कोई भी अपरात की तरफ नहीं जाओगे, कई बार यह ऐसा होता है ना, कि बच्चों का अपने घर से वो प्यार, वो सपोर्ट नहीं मिल पाता है, तो बच्चे क्या करते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं, या गलत रास्ते पे चले जाते हैं, कोई गलत कदम उठा लेते हैं, तो इसलिए parents की duty है, कि बच्चे को वो हर condition में सपोर्ट करे, गाइड करे, और प्रॉपर प्यार दे, ठीक है, उनके साथ कोई पाशाल्टी ना हो, ठीक है, उसके बाद आता है, उप्युक्त घरेलू वातवर, यानि कि appropriate home environment उनको provide करे, जहां पे कलहे ना हो, लडाई जगडे ना हो, ऐसी चीज़े दे, प्रॉपर ऐसा environment दे, जहां पे education से related बाते हो, supporting हो, और हसी प्यार हो, ये सारी चीज़े हो, और उसके बाद उप्युक्त च्छाओ की पूर्ती, बच्चे के according जो ऐसी उसकी wishes होती है, बच्चे की उप्युक्त च्छाओ की पूर्ती करनी है, मतलब सारी wishes पूरी नहीं करनी, अगर बच्चा कहें कि ममा मुझे तो इसका मटर करना है, वो थोड़ी ना available है, या फिर आपके according, वो society के needs के according right है, तो आपको बच्चे की वो wishes पूरी करनी है, जिसके according आप समझ रहे हैं कि बच्चा आगे अच्छा कर सकता है, या फिर उसके लिए वो ठीक है, ठीक है, सारी wishes बच्चे की पूरी नहीं करनी है, आपको वो wishes पूरी क करनी है, ताकि आप बच्चे के लिए एक bright future, मतलब develop कर सके, उसके बाद आता है, एक appropriate discipline में बच्चे को develop करें, उसको पता होना चाहिए, आपका घर, family, society, और school, सारी चीज़े क्या हैं, उसके according आपको कैसा, मतलब discipline में रहना है, कैसा react करना है, कैसा behave करना है, किसके साथ कैसे बाते करनी है, कहां पर आपको क्या चीज़ बोलनी है, क्या नहीं बोलना है, यह सारी चीज़े ठीक है, उसके बाद उचित शिक्षा, यानि कि appropriate education आपको बच्चे को provide करानी है, ताकि वो गलत रास्तों पढ़ना जाए, अपराधी ना बने, यह सारी चीज़े ठीक है, अब उसके बाद second point हमारा corrective measures, corrective measures में मैंने आपको क्या बताया, prevent में तो हमें पहले ही ध्यान रखना है कि बच्चा अपराधी बने ही ना, और corrective measures में क्या है, अगर बच्चा अपराध कर देता है, मतब अपराधी बन जाता है, उसके बाद हमें एक ऐसी education provide करानी चाहिए, क्या चीज़े ध्यान में रखनी चाहिए, ताकि वो अपने लिए उस चीज़ में सुधार ला सके, यह नहीं कि आज कर ली कोई बात नहीं, दो बारा भी मटर कर लिया, तीसरी बार भी कर गया, फिर वो मटरर ही बन गया, ठीक है, तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि एक ब भी उसने गलत किया है, उसके अकॉर्डिंग उसे पनिश्मेंट मिलनी चाहिए, लेकिन उसके साथ-साथ यह चीज़े भी ध्यान रखी जाए, कि इतनी कठोरता नहीं होनी चाहिए बच्चे के साथ, कि बच्चा उस चीज़ को नेगेटिव ही ले ले, मतलब वो उसी वे मे धल जाए, अपरादी ही बन जाए, उसमें कोई सुधार ना है, ठीक है, उसके बाद है, साइको डाइनमिक मैथड, मतलब इस वीधी के अंदर बच्चों को परामर्श याने की काउंसलिंग के द्वारा, अपरादी ही हो, में सूजबूश समझ उत्पन करने का, और बिहेव आपने गलती की है, तो आपकी गलती करने का आपको यह रिजल्ट मिला, और जो बच्चे यह गलती नहीं करते हैं, अच्छे से रहते हैं, शोशल लाइफ अच्छे से जीते हैं, अपने शोशल लाइफ में एडजस्मेंट करते हैं, देखो आज वो कितनी अच्छी लाइफ जी रहे हैं तो आप दोनों में क्या क्या डिफेरेंट है चलो अपनी गलती कर दिये हों अपनी दुबारा से लाइफ कैसे संनसे कर सकते हों आपको अभी भी जुव्यन ओंस में कौन कौन से दी जा सकते जिसे साथ पढ़ाई भी कर सकते यह सारी चीज़न उसके बाद आता है वहवार आत्मक विधी यानि कि behavior approach इस विधी में बच्चों को उप्युक्ट पुनरवलन देकर उनका नए वहवारों के साथ अनुबंदन यानि कि conditioning बनाई जाती है ताकि पुराने अपराद वहवार की बरामबत कम हो जाए मतलब इसका मतलब यह है कि behavior approach के द्वारा जो बच्चे ने अपराद कर दिया है उसकी consistency को कम करने के लिए आपको जो अभी बच्चा current में कर रहा है माल लिजे एक बच्चे ने कोई अपराद कर दिया और वो अभी juvenile homes में है ठीक है तो वहाँ पे वो क्या कर रहा है education भी ले रहा है छोटे मोटे अपना होता है न घर पेट पालने के लिए कुछ काम भी कर रहा है वहाँ पे जेल में या फिर और कुछ सबाक्यों को support कर रहा ह तो आपको हमीशे उसको taunt नहीं मारती कि ये रेखो murder करके आगया ये किसी का rape करके आगया या ऐसी चीज़े नहीं करने है वहाँ पे क्या है उसकी current life से उसको motivate करना है कि ठीक है life में जो why ये उस time कि जो conditions थी कि आपके साथ ऐसी चीज़े हो गए बट आप अभी बहुत अच condition को present life के साथ connect करके उसको motivate करना है ताकि जो पीछे गलती हो चुकी है उसको वो भूल सके या उसके जो उसकी चीज़े हैं उसको minimize कर सके अपनी life से उसको delete कर सके अपनी life से ठीक है और वो future में आगे बढ़ सके तो आपको वहाँ पर ऐसी conditions provide करनी है बच्चों के साथ ठीक है उसके बाद आता है पुन्रवास विरी यानि की rehabilitation method इसमें ऐसा वातवरन उत्पन किया जाता है जहां पर सुवता ही अपराद ना करने की प्रेड़ना अपराद करने की प्रेड़ना से त्रेव होती है मतलब rehabilitation method में क्या होता है कि बच्चा खुद को motivate करता है खुद को इस कोई अपराद ही ना करे मतलब आप बच्चे के अंदर इतनी positivity भर दो इतनी positivity डाल दो कि वो negative रास्ते पर जाए ना वो इतनी emotionally strong हो इतना अपनी social life को समझे इतना अपने parents के बारे में सोचे society के बारे में सोचे ऐसे अपनी education का use करे ताकि वो किसी भी condition में अपराद ना करे अ वो अपराद करने के लिए मजबूर हो रहा है या वहां पर उसको वो कदम उठाना ही है तो उस condition में भी वो खुद को self को उस रूप में motivate कर पाए कि खुद को रोग सके उसको पता हो कि यह चीज सही नहीं है इस time पर तुमें patience होने चाहिए या इसका कोई और दूसरा रास् सकते हो तो इसलिए rehabilitation में है कि आप जो thoughts आ रही है आपके mind में अपराद करने वाली उसके उपर second thoughts को हावी कर दो कि आप उनको पुन्रवास कर दो दुबारा से सोचने पर मजबूर हो जाओ कि यह वाले point नहीं अच्छे मुझे यह वाले points पर ध्यान देना है इसके according ही मैं ठीक है तो बच्चों के अंदर अपरादी बच्चों के अंदर आपको यह वली भावना जो है डेवलेप करनी है ठीक है अब यह जो हमारा topic था है special child अब इसमें मैंने special child क्या होते हैं वो भी discuss कर लिया आपके five type के special child होते हैं वो भी discuss कर लिया IQ level भी discuss कर लिया उनका और उनक के बच्चों के सबकी पाच्चों के पाच्चों जो special child के types बताए हैं उन पाच्चों के education उनकी characteristics और उनको हम कैसे remedial दे सकते हैं वो सारी बाते discuss कर लिए ठीक है तो इसी के साथ special child का topic finish होता है ज्यादा बढ़ा नहीं था छोटा सही है और इससे related कोई भी queries हो कुछ पूछन करना चाह रहे हों तो please comment session में comment करके बता सकते हैं और वीडियो को like जरू करिए अगर परसंद आई जो आपके friends है जो KBS के लिए prepare करें उनके साथ share किजिए और subscribe मत करना भूलना channel को और non-technical जो PGT computer science के लिए prepare करें वो description में link available है उसके लिए course order कर सकते हैं online और बाकी हमारे classes continue ह नहीं जल्दी से जल्दी course complete करने के लिए try करेंगे ठीक है thank you so much